Hello everyone, welcome to Missile Classes. Dear student, अगर आप सेमेस्टर टू से रिलेटेड है तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि 2021 में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए थे कोर पेपर थ्री में और 2022 में आपसे किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। इन सब के बारे में आज इस वीडियो में हम लोग बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। तो कोई भी कैंडिडेट चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और साथ ही साथ उस कैंडिडेट तक पहुंचाए इस वीडियो को जो political science honours paper political science से लेकर स्टडी कर रहे हैं। तो चलिए हम लोग बिना देर के चलते हैं क्वेश्चन। तो दोस्तों सबसे पहले मैं लेकर चलता हूँ आपको दो हज़ार इक्कीस में किस तरह से पेपर पूछे थे, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले जो आपका कंपलसरी पार्ट है वो आपको स्टडी करना है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है ये सेंटेंस कि पाँच प्रश्न का उत्तर दे जिसमें से प्रश्न संख्या एक अनिवार्य है, यानी प्रश्न संख्या एक आपको कंपलसरी है, करना ही पड़ेगा। इसके बाद चार क्वेश्चन बचेंगे, चाहे वो लॉन्ग क्वेश्चन हो या शॉर्ट क्वेश्चन, ये आपको सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि जो हम लोग देखते हैं शॉर्ट क्वेश्चन में क्या क्या पूछा गया था। यानी शॉर्ट क्वेश्चन में आठ क्वेश्चन पूछे गए थे जिसका प्रत्येक का मार्क्स एक एक मार्क्स के हैं। तो चलिए पहला जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला नंबर पहला नंबर जो क्वेश्चन था, भारतीय अर्थव्यवस्था को किस प्रकार के अंग्रेज सरकार की व्यापार नीति ने बर्बाद किया। जब अंग्रेज भारत आए थे तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो किस प्रकार से बर्बाद कर चुके थे। तो इसका जो राइट आंसर होगा कच्चे माल की कीमत में वृद्धि, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्यों चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बी, निम्नलिखित में से किन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्मदाता माना जाता है। तो याद रखिएगा भारत में जो कांग्रेस का स्थापना किया था वो पूरा डिटेल्स में बताना चाहता हूँ। अठारह सौ पचासी में कब किया था? अठारह सौ पचासी, चौबीस दिसंबर अठारह सौ पचासी। किसने किया था ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका याद रखिएगा A O Hume, option number D इसका राइट आंसर होगा। डियर स्टूडेंट, इसी तरह से अगर 2022 के पेपर आप लोग पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मैं अगला वीडियो में आपको बताऊंगा कि कोर पेपर थ्री में 2022 में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाने वाले ए टू जेड, और इसमें बताने वाला लास्ट में कि 2022 के जो अभी जस्ट एग्जाम होने वाला है इसमें आपको लॉन्ग क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल आप लोग अंत तक देखेंगे, स्किप ना करें थोड़ा सा भी। स्वराज्य मेरा जन्म अधिकार है, ये स्टेटमेंट किसने दिया था, ये जो आपका सेंटेंस है ये कथन किसने कहा था? तो याद रखिएगा बाल गंगाधर तिलक ने। किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक। इसका ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन को चलते हैं, मैं तो एक भारतीय टॉमटॉम हूँ, ये जो स्टेटमेंट है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये स्टेटमेंट किसने कहा था कि मैं तो एक भारतीय टॉमटॉम हूँ जिसका कार्य सोते हुए भारतीयों को जगाना है ताकि वे उठें और अपनी मृत्यु भूमि के लिए कुछ कार्य करें। ये स्टेटमेंट जो है वो किसने दिया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये स्टेटमेंट दिए थे एनी बेसेंट जी ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था ब्राह्मण समाज के संस्थापक कौन थे? जो ब्राह्मण समाज है उसके संस्थापक कौन होगा? तो याद रखिएगा राजा राम मोहन राय, इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि इंडिया विंस फ्रीडम के राइटर कौन है, जो इंडिया विंस फ्रीडम जो पुस्तक है उसका राइटर कौन है। तो इसका जो बिल्कुल राइट आंसर हो गया option number D Maulana Abul Kalam Azad, option number D इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, अठारह में स्वराज्य विधेयक किसने निर्देशित किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डिस्टेंट, और आपकी जो एग्जाम होगा ना इसमें भी इसी तरह से क्वेश्चन अभी जस्ट पूछे जाने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल आप लोग स्किप ना करें। तो इसका जो राइट आंसर होगा डिस्टेंट मोतीलाल नेहरू, ऑप्शन नंबर याद रखिएगा डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन को चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन का प्रारंभ कब किया गया? जो गांधी जी थे उस असहयोग आंदोलन को जो प्रारंभ किए थे वो कब किए गए थे, ये डेट पूछा गया है और आपको पूरा डेट बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा 1 अगस्त 1920, 1 अगस्त 1920 आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, अब हम लोग लेकर चलते हैं आपको शॉर्ट क्वेश्चन की ओर, यानी दो क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन दिए हैं इसमें से, सॉरी दो क्वेश्चन दिए हैं, इसमें से आपको दोनों सॉल्व करना है। पहला जो क्वेश्चन है वो चार मार्क्स का, दूसरा भी क्वेश्चन चार मार्क्स का, यानी आठ मार्क्स का क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा गया निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे, यानी आपको पचास से साठ शब्दों में इसका संक्षिप्त टिप्पणी लिखा है। किसके बारे में? तो पूना पैक्ट और द्वंद्व शासन। ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों का आपको कंपलसरी है कि आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं पार्ट नंबर टू की ओर, जिसमें से आपको मैंने अभी जस्ट बताया कि कंपलसरी है क्वेश्चन नंबर एक, उसके बाद आपको चार लॉन्ग क्वेश्चन करना है। अब आपके पास आठ लॉन्ग क्वेश्चन दिया हुआ है, आठ लॉन्ग क्वेश्चन है, उसमें से आपको चार किन्हीं भी चार प्रश्नों का उत्तर देना है। तो डियर स्टूडेंट जो पहला प्रश्न पूछा गया था, भारत में राष्ट्रीय जागृति की प्रकृति या प्रकृति एवं कारणों की विवेचना करें। या तीन नंबर में पूछा गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के कारणों का विश्लेषण, होम रूल आंदोलन पर एक आलोचना टिप्पणी लिखिए। और अगला जो क्वेश्चन था, भारत सरकार 1919 के मुख्य प्रावधानों का संक्षेप में वर्णन करे या भारत में उग्रवादी आंदोलन के सिद्धांत एवं साधनों की विवेचना करे। तो डियर स्टूडेंट इसी तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे। उसके बाद जो संक्षेप में अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था डेफिनेटली मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। लास्ट में आपको दो संक्षेप में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ये जो आप देख रहे हैं इसे तो लॉन्ग क्वेश्चन है जिसका हर एक क्वेश्चन का मार्क्स है सिक्सटीन मार्क पूछे गए थे। तो अगला जो क्वेश्चन था फिर से आपसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें से किन्हीं दो प्रश्न का उत्तर देना है। चार प्रश्न कहा गया है, लिखा गया है चार प्रश्न, उसमें से आपको दो को जो भी आप आते हैं आपको जो भी अच्छा लगता है उसमें दो दो को आंसर देना पड़ेगा आपका। पहला पूछा गया था बाल गंगाधर तिलक के बारे में स्टडी करना है, या भारत छोड़ो आंदोलन, या लखनऊ समझौता, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इन सब के बारे में आपको संक्षेप में लिखना है। तो डियर स्टूडेंट जैसे कि आप देख पाए कोर पेपर थर्टीन में किस तरह से, कोर पेपर थ्री में किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप चाह रहे हैं कि सर इन सब का आंसर मुझे चाहिए कि किस तरह से 2022 के पेपर में क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, या आपकी जो पेपर अभी जस्ट होने वाला है वहाँ ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ए टू जेड मैं आप लोगों को इन्फॉर्म देने वाला हूं। या आप चाह रहे हैं कि सर इन सब का आंसर मुझे चाहिए अच्छे ढंग से, जिस तरह से मैं एग्जाम में लिख पाऊँ और साधारण भाषा में होना चाहिए, तो आंसर के लिए इस चैनल से आप लोग जुड़े रहें। ए टू जेड आप लोगों को कंटेंट में प्रोवाइड करने के लिए कोशिश करूंगा, जो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में सिलेक्टेड क्वेश्चन होंगे, इससे बाहर आपसे नहीं पूछे जाएंगे। तो चैनल पर आप लोग बिल्कुल अगर नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और उस कैंडिडेट तक इस वीडियो को पहुंचाए डियर स्टूडेंट, जो क्लास यानी सेमेस्टर वन टू से रिलेटेड रखते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कोर पेपर फोर में किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे। फिर हम लोग देखेंगे कि जो भी क्वेश्चन पूछे गए या किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाने वाले, इन सब का मैं आंसर लेकर आने वाला हूं जो एकदम साधारण भाषा में होगा। तो अगर आप लोग चाह रहे कि सर इन सब के आंसर चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आंसर भी इतना बेहतरीन तरीके से बताने की कोशिश करूंगा कि एक अच्छे से अच्छे बच्चा भी, एक नॉर्मल नॉर्मल बच्चा भी समझ में आ जाए, वो अच्छी तरह से एग्जाम में लिख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।